नमस्कार दोस्तों, पहाड़ी आयुर्वेदिक में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के सामने हरफा रेवड़ी का वृक्ष लेकर आया हूँ। देख लीजिए, पहचान लीजिए। दोस्तों, एक तरह से यह एक फ्रूट होता है, लेकिन बहुत ही कम देखने को मिलता है। यह हरफा रेवड़ी का वृक्ष हर जगह देखने के लिए नहीं मिलता है। मैं आपको आज दिखाऊंगा यह इसका फ्रूट कैसा होता है और यह हमारे लिए कितना फायदेमंद है। तो देखिए दोस्तों, ये हरफा रेवड़ी का पत्ता है, पहचान लीजिए। और ये फल है, ये गोल गोल फल दिखता है रेवड़ी की जैसा, इसीलिए इसे हरफा रेवड़ी कहते हैं। और इंग्लिश में इसे स्टार, और इंग्लिश में दोस्तों इसे स्टार बेरी कहते हैं। दोस्तों, यह जो गोल गोल फल दिख रहा है, यह फल भी कोई मामूली फल नहीं है, बहुत ही शक्तिवर्धक, बलवर्धक माना जाता है। इसके अंदर तरह तरह के विटामिन्स है। लेकिन दोस्तों, हमारे भारत में यह जंगली होने की वजह से इसका सेवन कोई नहीं करता है, क्योंकि इसका स्वाद जो है शुरू में खट्टा, फिर कसैला और फिर बाद में कड़ू लगने लगता है, या खाने में स्वादिष्ट नहीं होता है, इसलिए इसे नहीं लोग खाते हैं। लेकिन यह त्वचा रोग के लिए बहुत ही फायदेमंद है। अगर किसी को त्वचा रोग है तो इसके इसके फल को पीसकर इसके गुद्दे को पेस्ट बनाकर त्वचा रोग में लेप करने से हर प्रकार का त्वचा रोग जो है नष्ट हो जाता है। देख लीजिए दोस्तों, यह फल जो है गुच्छों में लगता है इस तरह से, जिस तरह से आंवला लगता है। तो एक तरह से माना जाए तो यह आंवला प्रजाति का ही है। और पत्ते देख लीजिए इस तरह से होते हैं, पत्ते भी आप पहचान लीजिए। और दोस्तों, पेड़ की ऊंचाई करीबन 25 से 30 फुट तक देखा गया है। ये जो सामने मैं दिखा रहा हूँ पेड़, इसका ऊंचाई 30 फुट तक है, देख लीजिए। दोस्तों, यह हरफा रेवड़ी फल दमा के लिए भी काफ़ी फायदेमंद है। अगर किसी को दमा है तो इस हरफा रेवड़ी को आग में जलाकर इसका राख बना लीजिए और राख बनाने के बाद सेंधा नमक मिला लीजिए और एक ग्राम इस राख में एक ग्राम सेंधा नमक मिलाकर दिन में दो बार चूसिए, आपके सीने में जमा हुआ कफ बिल्कुल साफ हो जाएगा, दमा रोग एकदम सही हो जाएगा, लैंग साफ हो जाएगा, फेफड़ा साफ हो जाएगा। तो देख लीजिए दोस्तों, पहचान लीजिए, इसे हरफा रेवड़ी कहा जाता है। दोस्तों, बहुत सी जगह इसके अचार भी बनाए जाते हैं। तो ठीक है दोस्तों, अब हम अपना महत्वपूर्ण जानकारी यहीं समाप्त करते हैं। अगर हमारी जानकारी आपको पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार दोस्तों, पहाड़ी आयुर्वेदिक।